नमस्कार, प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम शख्सियत में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। हम अपने इस खास कार्यक्रम में आपको मिलवाते हैं देश प्रदेश की उन हस्तियों से जो कि कई लोगों के आदर्श हैं, जनता के बीच से निकले हैं, जनता के लिए कई कार्य किए हैं या फिर रोल मॉडल भी हैं। इसी कड़ी में हम आपको आज मिलवाने वाले हैं भारतीय जनता पार्टी के अनुसूचित जनजाति मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष और सदस्य संजय कुमार गौड़ जी से, जो कि अपने जीवन में काफी मुकाम हासिल करे हैं। उनको अपने मुकाम हासिल करने के लिए किसी की आवश्यकता नहीं पड़ी, अपने बलबूते वो आज इस मुकाम पे है कि आज उन्हें हर कोई जानता है। संजय जी, हमारे इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो हम अपने इस शख्सियत कार्यक्रम के जरिए जनता के पास आपकी कुछ जीवन से जुड़ी अनसुनी बातें पहुंचाते हैं जो कि जनता नहीं जानती है, लेकिन जानना चाहती है कि जो आपने इस उपलब्धि पे पहुंचे, इस मुकाम को हासिल किया है, तो आखिर उसके पीछे की वजह क्या है। तो शुरुआत करेंगे आपके छात्र जीवन से, क्योंकि जितना कि हम जानते हैं कि आपने अपने छात्र जीवन में काफी संघर्ष किए हैं, काफी पढ़ाई लिखाई करी और इस मुकाम पे पहुंचे। तो माना जाता है कि जो जनप्रतिनिधि होते हैं वो जनता से जुड़े होते हैं, जमीनी स्तर से जुड़े होते हैं, लेकिन आपने इतनी डिग्रियां हासिल करने के बाद, इतनी पढ़ाई करने के बाद राजनीति चुनी, उसकी वजह क्या रही?
पहली बात तो मैं अपना परिचय देना चाहता हूँ।
जी।
भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जनजाति मोर्चे के प्रदेश अध्यक्ष हूँ वर्तमान में। पूर्व में मैं चलना चाहता हूँ। मैंने जब से राजनीति में प्रवेश किया उससे पहले मैं राष्ट्रीय स्वयं संघ का अंग है अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, उससे मैंने अपने जीवन का शुरुआत किया।
जी।
उन्नीस सौ छियानवे में मैं भारत अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में जुड़ा और निरंतर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़ के निरंतर छात्रों के जीवन में छात्रों के लिए कार्य कर रहा था और निरंतर कार्य करते करते मैं उन्नीस में दो हज़ार निन्यानवे उन्नीस सौ निन्यानवे में मैं लखनऊ विश्वविद्यालय में लखनऊ विश्वविद्यालय इकाई का मैं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की तरफ से अध्यक्ष बना। उसके बाद मैं पुनः यहाँ लखनऊ महानगर का अध्यक्ष बना अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद। ऐसे मैं प्रदेश का कार्य समिति सदस्य रहा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का।
जी।
2007 में मैं भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा आदरणीय दयाशंकर सिंह जी प्रदेश अध्यक्ष थे, उनके नेतृत्व में प्रदेश के कार्य समिति सदस्य रहा। दूसरी बार मैं भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा आदरणीय हरीश द्विवेदी जी जो वर्तमान में सदर विधानसभा सदर लोकसभा बस्ती से सांसद हैं, उनके नेतृत्व में हम प्रदेश कार्य समिति के सदस्य रहे। 2013 में मैं भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जनजाति मोर्चे का पहली बार महामंत्री बना।
जिसका मार्गदर्शन हमारे प्रदेश के अध्यक्ष उस समय आदरणीय डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी थे। उनके मार्गदर्शन में, उनके नेतृत्व में मैं प्रदेश का महामंत्री बना। ठीक तीन बार मैं प्रदेश का महामंत्री रहते हुए आज प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय स्वतंत्र देव जी और संगठन शिल्पी जिनको बोलते हैं, प्रदेश के महामंत्री संगठन हमारे आदरणीय सुनील बंसल जी के मार्गदर्शन में मैं प्रदेश का अध्यक्ष बना और तब से मैं मैं पार्टी का काम कर रहा हूँ और मैं पार्टी के नेतृत्व करते हुए आम जनमानस तक इस बार राजनीतिक चुनाव में मैं पहुँचा था।
जी।
2022 का इलेक्शन चल रहा था और मैं गांव-गांव तक मैं गया, आम जनमानस में गया।
जी।
हमको यही लगा कि विकास के मुद्दे पे ही यह चुनाव जीता जा रहा है और अनुशासन जो योगी जी ने लॉ एंड आर्डर लाया है, जिनके नाते क्राइम अपराध समाप्त हो गया और जो भी बचा था उसको भी समाप्त करने के लिए उन्होंने ऐलान किया कि सरकार बनते ही उन पे बुलडोज़र चलाए जाएंगे।
जी। जी।
ऐसा देखने को भी मिल रहा है। उसी आशा और विश्वास के साथ जनता ने भारतीय जनता पार्टी को पुनः उत्तर प्रदेश में स्थापित किया। मुझे लगता है कि इसी आशा विश्वास के साथ 2024 में नरेंद्र मोदी जी को फिर से पुनः स्थापित करेगी जनता और जनता का विश्वास निरंतर भारतीय जनता पार्टी को मिल रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एक एक व्यक्ति के घर पहुंचते हैं, उसका समाचार लेते हैं, अपने योजनाओं के बारे में बताते हैं, वह योजनाओं को उनके तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं।
जी। जी संजय जी, आपने अपने जीवन की उपलब्धियां बता दी, पार्टी की उपलब्धियां बता दी। अगर आपके जीवन की बात करें, जब आपने अपने राजनीतिक करियर को शुरू किया तो आपका प्रेरणा स्रोत कौन था? आपने राजनीति में आना ही क्यों सही समझा?
मैं राजनीति में इसलिए आया कि लखनऊ विश्वविद्यालय में जब मैं कैंपस में रजिस्ट्रार में गया था तो एक बाबू एक लड़के से पैसा मांग रहा था एडमिशन के लिए।
जी। जी।
मुझे लगा कि यह गांव से आज जो लड़का पढ़ने आता है, यह भी एक आम परिवार से होता है। सभी परिवार के बच्चे पैसा दे के एडमिशन नहीं ले सकते। हमको लगा कि हमारे जैसे युवा यदि राजनीति में रहेंगे तो ये जो गांव से आने वाले बच्चे हैं इनका शोषण नहीं होगा। और निरंतर हम विश्वविद्यालय में धीरे-धीरे 2003 से स्थापित हुए और जो भी मेरे नेतृत्व में मेरे सानिध्य में आया उनका एडमिशन भी मैं निःशुल्क कराया। जो उनकी उचित फीस थी वही लगा। और बाहर भी जो लड़के इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज के कोचिंग सेंटरों में एडमिशन लेने जाते थे उनका भी जो कोचिंग सेंटर के प्रबंधक थे, डायरेक्टर थे, उनसे बात करके कम फीस पे एडमिशन कराते थे। उनका लगातार मैं सहयोग करता था, उन लोगों का प्रेरणा भी मिलता था, उन लोगों का बहुत प्रेम मिलता था।
और इसी नाते हम राजनीतिक करियर ढूंढा, क्योंकि मुझे तो आशा था, मेरे पिताजी भेजे थे कि या कुछ बनेगा, मैंने अधिकारी बनेगा।
जी।
हर पिता का एक आशा होता है कि लड़का पढ़ के अच्छा नौकरी पाएगा, अच्छे नौकरी में जाएगा, I S P C S judiciary जो भी है उसमें जाएगा। जुडिशरी में जाने के नाते मैंने एल एल बी किया था, लेकिन मेरा अचानक से रास्ता चेंज हो गया, राजनीति में आ गया।
जी।
मेरे पिताजी कहे कि यह ठीक नहीं है, तो मैंने पिताजी को कहा कि मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है।
जी।
तो उन्होंने कहा कि जो भी हो, मेरी प्रतिष्ठा को ध्यान में रखते हुए आप आगे काम कर सकते हो और हमें रिजल्ट चाहिए। मैंने कहा कि जीवन में कभी भी ऐसा काम नहीं करूँगा जिससे आपके सम्मान में कमी आए।
जी।
मैं हर समय वही काम करूँगा जो राष्ट्र निर्माण के लिए काम किया जाता है। उस राष्ट्र निर्माण में मेरा अहम भूमिका होगा और आपके सम्मान में कहीं कमी नहीं आएगा। और मैं आज भी उसी दिशा में काम कर रहा हूँ कि अपने पिता को गरिमा को बनाए रखूँगा और अपने राष्ट्र को गरिमा को बनाए रखूँगा और राजनीति में आगे बढ़ते रहूँगा। मेरा मार्गदर्शन आज के डेट में आदरणीय सुनील बंसल जी हैं, जो प्रदेश के संगठन महामंत्री हैं।
जी।
उनके नेतृत्व में हम काम करते हैं, उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है और निश्चित तौर पे हमें लगता है कि आगे चल के जो हम आपने कहा है कि इतने पढ़ाई लिखाई करने के बाद आप राजनीति ही क्यों चुने, क्योंकि राजनीति में पढ़े लिखे लोगों की बहुत आवश्यकता है।
जी। बिल्कुल।
क्योंकि जो भी विभाग हैं, कोई भी विभाग ले लिया जाए जिसके मंत्री हैं, उसको चलाने के लिए एक योग्य, एक महत्वपूर्ण व्यक्ति, बुद्धिजीवी व्यक्ति की होना आवश्यक है।
जी। जी, तो हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि आपने जो उच्च शिक्षा प्राप्त की है उसके माध्यम से आपके पास कितनी डिग्रियां हैं और इतनी पढ़ाई, उच्च शिक्षा प्राप्त करने के बाद आपको क्या लगता है कितनी आवश्यकता है राजनीति में भी अच्छी पढ़ाई लिखाई की और जनता की सेवा आप कैसे कर सकते हैं उस शिक्षा के माध्यम से?
पहली बात तो मैं बता दूं कि स्नातक मैंने बीकॉम कॉमर्स में किया, बीकॉम किया और एमकॉम किया।
जी।
तो अब मैं जब मुझे लगता था कि कहीं एमबीए करके मैं मैनेजर बन जाऊंगा तो काफ़ी सारे लड़ काफ़ी सारे लोगों को रोज़गार दूंगा, हमारे नेतृत्व में लोग काम करेंगे।
जी।
लेकिन उससे भी मन नहीं भरा तो मैंने सोचा कि एलएलबी किया जाए, जुडिशरी में जाया जाए कि हमारा सम्मान भी रहेगा और आप लोगों को अच्छा न्याय दिला सकूंगा।
जी।
उससे भी लेकिन मन नहीं भरा तो मैंने सोशल कार्य एमएसडब्ल्यू जिनको उसमें मैं पीएचडी किया और पीएचडी करने के बाद मैंने ऐसा प्लेटफार्म का चुनाव किया जिससे सभी दिशाओं में, सभी वर्गों के लिए, सभी विभागों के लिए, सभी प्लेटफार्म पे काम किया जा सकता है। और यह राजनीति ऐसा है कि हर व्यक्ति को राजनीति से जुड़ना ही पड़ता है, चाहे वो वकालत का पेशा हो, चाहे डॉक्टरी का पेशा हो, चाहे वो ए, ए, बैंक सेक्टर हो, चाहे वो ग्रामीण कहीं भी जाना हो, तो एक आम आदमी की ज़रूरत एक नेता, राजनेता ही उसको उपलब्ध करा सकता है, क्योंकि राजनेताओं से हर एक व्यक्ति जुड़ा रहता है और आम पब्लिक उससे आशा रखती है, तो उसकी आशा पे निरंतर खरा उतरता है वो राजनेता, क्योंकि सारे लोगों के संपर्क में रहता है।
जी। जी। बिल्कुल।
ऐसा मेरा मानना है।
जी, छात्र जीवन से आपने राजनीति की शुरुआत करी है, तो जो आपका पहला चुनाव था वो आपके लिए कितना मुश्किल था और वो जीतने के बाद आपको कैसी अनुभूति हुई? साथ ही आपके जो दोस्त थे, जो आपके सहयोगी थे, जिन्होंने आपको प्रेरित किया, आगे बढ़ाया, आपका सहयोग किया, उनकी क्या भूमिका रही आपके पहले चुनाव में? पहले चुनाव के बारे में बताइए।
पहले चुनाव जब मैंने लड़ा, छात्र संघ का लखनऊ विश्वविद्यालय में अध्यक्ष का मैं चुनाव लड़ा, उसमें हमारे बहुत सारे सहयोगी रहे और बहुत उनकी अच्छी भूमिका थी।
जी।
हमें स्नेह प्रेरणा दे के हमको लड़ाने का काम किया। मैं उनका निरंतर आभारी भी रहूँगा। मैं बताना चाहता हूँ आपको कि हम चुनाव लड़े और उससे बहुत कुछ सीखने को मिला। हमें लगा कि ये छात्र संघ का चुनाव जो व्यक्ति लड़ा होगा, देश का कोई भी चुनाव लड़ने में उसको कठिनाई नहीं होगी, वो सहज कोई भी चुनाव लड़ सकता है।
तो छात्र जीवन से जुड़ा कोई ऐसा किस्सा जो कि आप हमारे दर्शकों को बताना चाहे, काफी रोचक रहा हो, जिससे जनता को सीख भी मिले।
मैं लखनऊ विश्वविद्यालय पढ़ने आया
जी।
तो उस लखनऊ विश्वविद्यालय में मेरे पास पाँच सौ रुपये थे, सौ सौ का नोट। वो पाँच सौ रुपये में से सौ रुपये नोट गिर गया, तो मैं सोचा कि उस नोट को मैं खोजूं, लेकिन मिला नहीं उस परिसर में, और नहीं मिला तो मैं कहा कि यहाँ से ज़रूर मैं कुछ लेके जाऊँगा, और लखनऊ विश्वविद्यालय में अपना दाखिला कराया। और लखनऊ विश्वविद्यालय से रुपये नहीं, मैंने सरस्वती को अपनाया और सरस्वती को लिया, और मैं वहाँ से लखनऊ विश्वविद्यालय से M Com L L B M S W P H D किया।
अगर बात करें परिवार और राजनीति के बीच, तो दोनों में तालमेल बैठाने में क्या कभी किन्हीं कठिनाइयों का सामना करना पड़ा आपको?
राजनीति और परिवार दोनों अलग पहलू हैं।
जी।
राजनीति करने वाले व्यक्ति के लिए हर पग पग पे कठिनाई होती है, क्योंकि वो परिवार के साथ रह के राजनीति नहीं कर सकता है, क्योंकि उससे जनताओं की बहुत सारी अपेक्षाएं रहती हैं। वो हर समय 24 आवर्स खोजता है। परिवार के लोग चाहते हैं कि परिवार में 24 आवर्स रहे, लेकिन जो राजनीति करता है उसके लिए संभावना कम है कि वह परिवार को समय दे पाए। वह निरंतर समाज को ही समय देता है। हर परिस्थिति में हर कठिनाई को सहते हुए वह जनता के साथ रहता है हर घड़ी में।
जी, अगर किसी आंदोलन की बात करें, क्या उस किसी आंदोलन में आप शामिल हुए हैं या फिर ऐसा माना जाता है कि जो नेता होते हैं या फिर जिन्होंने छात्र जीवन से भी राजनीति की शुरुआत करी होती है, जेल यात्रा करी होती है, तो क्या आपके जीवन में कभी ऐसा कोई समय आया?
कांग्रेस के गवर्नमेंट में जब केंद्र में सरकार थी कांग्रेस की,
जी।
तो अर्जुन सिंह जी आए हुए थे लखनऊ विश्वविद्यालय में। उसमें हम लोग काला झंडा दिखाने का काम किए थे और उस निमित्त मैं जेल भी गया था।
जी। तो जिस तरह से हम लोगों ने कोरोना काल देखा, bjp ने कहा कि हमारे जितने भी नेता कार्यकर्ता हैं सभी ने जनता की मदद के लिए काफी काम किया है। अगर आपके काम की बात करी जाए, सोशल वर्क की बात करी जाए, तो कौन-कौन से मुख्य कार्य थे, वो चाहे कोरोना काल में हो या फिर छात्र जीवन से लेकर अभी तक के राजनीतिक सफर में हो, अहम कार्य?
मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोरोना काल की बात करें तो कोरोना काल में हमारे पार्टी के पदाधिकारी कार्यकर्ता जितने काम किए पार्टी के लिए, कोरोना काल के लिए, उसमें आम जनमानस के घर राशन पहुंचाने से लेकर सैनिटाइजर मास्क पहुंचाने तक का, उसको हॉस्पिटल ले जाके ट्रीटमेंट करवाने तक का काम हमारे पदाधिकारी और कार्यकर्ता कर रहे थे।
जी। जी।
मैं अपने निजी बात करूं तो मैं भी अपने एक मित्र को पीजीआई में ट्रीटमेंट कराने गया था, जिनके नाते मैं भी पॉजिटिव हो गया था, लेकिन एक महीने बाद मैं ठीक हो गया।
जी।
उसके बाद एक दूसरे मित्र को मैंने यहीं पे लोहिया में एडमिट कराया और मैं ठीक हो गया।
जी, तो कई अनसुने किस्से तो रहते ही हैं। अगर बात करी जाए इस चुनाव की, तो इस चुनाव में आपकी कितनी अहम भूमिका रही है, उस बारे में भी हम जानना चाहेंगे।
2022 के चुनाव में हमारे प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय स्वतंत्र देव जी और प्रदेश के संगठन महामंत्री आदरणीय सुनील बंसल जी के मार्गदर्शन में मैंने तीन महीने का प्रवास किया।
जी।
उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों में जाना हुआ। दो बार, तीन बार, चार बार किसी भी जनपद में जाता था तो चार से छः कार्यक्रम मैं डेली करता था और मैं कार्यक्रम शहर में नहीं, ग्रामीण क्षेत्रों में मैं करता था, गांव-गांव तक जाके करता था। मुझे महसूस होता था क्योंकि वहाँ के महिलाएं, वहाँ के पुरुष वर्ग कहता था कि इस बार वोट योगी जी को ही देंगे, मोदी जी को ही देंगे।
जी।
वह कमल का फूल नहीं, उसको निशान नहीं याद आता था। वो कहता था कि मोदी जी को वोट देना है, योगी जी को वोट देना है। वो सीधे हमारे केंद्रीय नेतृत्व देश के जो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री हैं और प्रदेश के मुखिया आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी का ही नाम उसके ज़ुबान पे याद रहता था और उनको वोट देने की बात करता था।
जी। जी।
इससे हम लोगों को आशा और विश्वास था कि भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत में फिर से आएगी और निश्चित तौर पे आम जनमानस के नेतृत्व में आशीर्वाद से भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत में आई भी।
जी, अगर सबसे कठिन चुनाव की बात करें आपके जीवन के, तो आपको क्या लगता है आपके जीवन का सबसे कठिन चुनाव कौन सा रहा जिसमें आपको काफी उम्मीद कम थी कि आप जीत पाएंगे?
पहली बात तो मैं बता दूं कि अभी पार्टी का मैं चुनाव नहीं लड़ा हूं।
जी।
आगे मैं भविष्य में रणनीति बना रहा हूं कि पार्टी ने चाहा तो आगे विधानसभा लड़ने का प्रयास करूंगा, यदि पार्टी का मार्गदर्शन और निर्देशन होगा तो, नहीं तो पार्टी में रह के पार्टी संगठन में ही काम करूंगा।
जी। जी। जी, तो छात्र जीवन में जितने भी चुनाव लड़े हैं तो वो क्या आसान रहे?
नहीं, छात्र जीवन में चुनाव लड़ने से हमको बहुत सारे सीख मिली, जो आपको मैंने बताया है कि चुनाव लड़ने से हमको यही अनुभव हुआ कि देश का कोई भी चुनाव हो, चाहे वो पंचायत का हो, चाहे विधानसभा का हो, चाहे लोकसभा का हो, चुनाव लड़ना कठिन कठिन नहीं है, वह आसान है।
जी। जी। जी।
उसकी तैयारी पूर्व से करनी पड़ती है।
जी बिल्कुल, अगर बात करी जाए आपके मौजूदा पदभार की, तो आपको जो जिम्मेदारी मिली है उसके बारे में भी जानना चाहेंगे कि कैसे अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करेंगे और आपके ऊपर जो संगठन ने इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी है, भरोसा जताया है, उसको कैसे निभाएंगे?
भारतीय जनता पार्टी ने जो जिम्मेदारियां हमको दिया है, निश्चित तौर पे मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे जनजाति मोर्चे में जितने भी समाज के लोग हैं उनके पास तक पहुंच के उनके सुख दुख को जानता हूं, उनके जन समस्याओं को जानता हूं और अपने प्रदेश नेतृत्व और केंद्र नेतृत्व को रिटर्न में लिख के मैं दे देता हूं और उनको अवगत कराता रहता हूं बराबर कि यह समाज की यह समस्या है और वह संज्ञान लेते हैं और उसका निराकरण भी करते हैं भारतीय जनता पार्टी के हमारे प्रदेश के नेतृत्व और राष्ट्रीय नेतृत्व।
जी। जी, अनुसूचित जनजाति मोर्चा आपको मिला हुआ है और साथ ही अभी तक आपने जो अपना राजनीतिक सफर तय किया है, तो उसमें आपको क्या लगता है इस पूरे पूरे अनुसूचित जनजाति के लिए सबसे बड़ी कठिनाई कौन सी है, उसको दूर करने का काम आप कौन सा करेंगे?
अनुसूचित जनजाति का विकास कम है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत गरीब लोग हैं जो शिक्षित नहीं हो पा रहे हैं और रोज़गार उनके पास कम है।
जी।
वह कामगार लोग हैं, काम करते हैं किसी के यहाँ और शाम को आते हैं, उससे उनका भरण पोषण चलता है।
जी।
हम सरकार से यही उम्मीद करते हैं कि सरकार हमारी उन लोगों तक ऐसी योजना चलाएगी जिससे वो रोज़गार युक्त हों और उनके शिक्षा में बढ़ोतरी हो, उनका शिक्षा मतलब कि परसेंटेज बढ़े।
जी।
उनके लिए हमारी सरकार काम करे।
जी, अगर बात करी जाए पहले और अब के समय में तो अनुसूचित जनजाति के लिए कितना बदलाव हुआ है bjp सरकार में?
आपको मैं पूर्व में ले चलता हूँ, जब हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, उस समय हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी को चिंता हुई जनजातियों के विषय में।
जी।
उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में पहली बार जनजातीय मंत्रालय का गठन किया। उनके सरकार में जनजातीय मंत्रालय का गठन हुआ। उससे भी आगे चल के कुछ साल बाद उन्होंने जनजातियों के समस्याओं को निराकरण के लिए उन्होंने जनजातीय आयोग का भी केंद्र में गठन किया।
जी।
यह पहली उपलब्धि थी भारतीय जनता पार्टी के श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री जी की। आगे मैं बताना चाहता हूँ कि श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे उस और प्रदेश में हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय राजनाथ सिंह जी थे। उनके नेतृत्व में तेरह जनपद में गोंड खरवार एसटी में सम्मिलित हुए थे, जो कि आज जो अभी सदन में चल रहा है, जो चार जनपद भदोही, चंदौली, कुशीनगर, संत कबीर नगर, ये चार जनपद और बढ़ने वाले हैं, जिसमें गोंड और खरवार एसटी में सम्मिलित हो जाएंगे।
जी।
तो प्रदेश में गोंड खरवार एक जाति है जो सत्रह जातियाँ सत्रह जिलों में यह जातियाँ एसटी में सम्मिलित हो जाएगी। यह भारतीय जनता पार्टी की ही देन होगी। और मैं बात करूं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की, उनके सरकार में जनजातीय वर्ग से आठ आठ मिनिस्टर कैबिनेट में हैं।
जी।
यह बहुत बड़ी उपलब्धि है जनजातियों के लिए। और छः हज़ार से अधिक एकलव्य महाविद् एकलव्य विद्यालय पूरे देश में सृजित किए जा रहे हैं और नौ संग्रहालय भी बनाए जा रहे हैं जनजातियों से संबंधित।
जी, तो कई काम तो किए ही जा रहे हैं।
और मैं आपको बताना चाहता हूँ, उत्तर प्रदेश सरकार में बहुत सारे हमारे सभासद मनोनीत हुए जनजाति वर्ग से।
जी।
इस बार बहुत सारे प्रधान हुए त्रिवर्ष त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में, बहुत सारे ब्लॉक प्रमुख हुए, बहुत सारे जिला पंचायत सदस्य हुए।
जी।
और हमारे अभी के चुनाव में विधानसभा में चार चार विधायक हुए हैं, जिसमें एक खरवार हैं और तीन गोंड जात से हैं। यह उपलब्धियां भारतीय जनता पार्टी की है। इससे पहले किसी अन्य पार्टी की, बता दो, सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस थी उस समय, उसने भी किसी प्रकार के जनजातियों के बारे में नहीं सोचा। और जो भी क्षेत्रीय पार्टियां, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो बसपा हो, चाहे वो भाजपा हो, ये सारे लोग जनजातीय वर्ग को केवल भुनाने का काम किए हैं, उनको बरगलाने का काम किए हैं, क्योंकि आज निरंतर वो बरगलाने का काम कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी आपका रोजगार खा जाएगी, आपका आरक्षण खा जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी।
हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, हमारे उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री निश्चित तौर पर जनजातियों के बारे में, विकास के बारे में, उनके शिक्षा के बारे में, उनके अर्थ के बारे में चिंता कर रहे हैं और ज़मीन पे काम करने का काम कर रहे हैं। हम लोगों को निरंतर मार्गदर्शित कर मार्ग मार्गदर्शन करते हैं कि नीचे स्तर पे आप लोग काम करिए और गांव, हर गांव तक जाइए, अपने जनजातीय वर्ग की समस्याओं को हमारे पास अवगत कराइए।
जी, तो जिस तरह से आपने अपने छात्र जीवन से राजनीति शुरू करी है, आपने कई उतार चढ़ाव भी देखे हैं। अगर आज के व- समय का युवा राजनीति में आना चाहे और राजनीति में अपने करियर को देखना चाहे और जनता के लिए कुछ करना चाहे, तो उसको आप क्या संदेश देंगे?
पहली बात तो मैं बताना चाहता हूँ कि राजनीति में आना इसलिए आवश्यक है, हर वर्ग का, जैसे पिछड़ा वर्ग, सामान्य वर्ग, सारे लोग काम करते हैं, इस अनुसूचित वर्ग, उसी प्रकार से अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोगों को भी राजनीति में आना चाहिए। राजनीति में आने से उनके लोगों की समस्याएं सदन तक, गांव से लेकर सदन तक पहुंचती है, चाहे उत्तर प्रदेश का सदन हो, चाहे देश का सदन हो, वहाँ तक उनके लोग पहुँचाने में कामयाब होते हैं। और उस सदन में पहुँचता है जो समस्याएं, उस पर निरंतर कार्रवाई होती है और उसका निराकरण करने का प्रयास उत्तर प्रदेश सरकार और भारत सरकार करती है।
जी। जी।
इसलिए हमेशा उस वर्ग के लोगों का राजनीति में दखल करना चाहिए, राजनीति में आना चाहिए, क्योंकि शिक्षा जरूरी है। शिक्षा से केवल एक परिवार चल सकता है, लेकिन एक व्यक्ति अगर राजनीति में आ गया तो पूरे देश, पूरे प्रदेश का, उस समाज का कायाकल्प बदल सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपने जीवन की सुनी अनसुनी बातें हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।
हमारे जीवन का विस्तार में आपने सुना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आगे भी आपसे मिलता रहूँगा और आपको मैं अपने बारे में, अपने समाज के बारे में निरंतर आपको भारतीय जनता पार्टी के बारे में बताने का काम करता रहूँगा।
तो आज हमारे साथ शख्सियत के इस खास कार्यक्रम में मौजूद थे संजय कुमार गौड़ जी, जो कि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष और साथ ही अनुसूचित जनजाति मोर्चा से जुड़े हुए हैं। तो हमने इनके जीवन से सुनी अनसुनी कहानियां जानी और आप तक पहुंचाई। अगले कार्यक्रम में, अगले एपिसोड में हम एक और मेहमान के साथ जुड़ेंगे और बताएंगे उनके जीवन से जुड़ी कुछ अनसुनी कहानियां जो कि आपको काफी प्रेरित भी करेंगी। तब तक के लिए आप देखते रहिए prime TV.